हेलो एवरीवन, मैं आशा करती हूँ आप सभी ठीक होंगे। मैं काजल धामी आप सभी का स्वागत करती हूँ आपके अपने चैनल Pupilteacher में। CTET दिसंबर 2021 की तैयारी को ध्यान में रखते हुए हम लोगों ने CTET परीक्षा की बाल विकास का एक स्पेशल सीरीज शुरू किया था। आज हम इसी सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ बाल विकास, जिसे हम CDP के नाम से भी जानते हैं, इसका तीसरा चैप्टर आज की इस वीडियो में मैं कवर करने वाली हूँ। और ये जो चैप्टर मैं आप लोगों के साथ कवर कर रही हूँ, ये CTET का जो अभी रिवाइज सिलेबस हमारे सामने आया है, जो नया सिलेबस आया है, उसी को फॉलो करते हुए हम ये चैप्टर कवर कर रहे हैं। तो आप निष्फिक्र इन वीडियोस को देख सकते हैं और इनको फॉलो कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ समाजीकरण, जिसको हम socialisation Process के नाम से भी जानते हैं, इस टॉपिक को डिटेल में कवर करूंगी। इससे पहले मैंने आप लोगों के साथ दो और टॉपिक डिस्कस किए थे। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अगर आप लोगों ने वो वीडियो नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में आपको उन वीडियोस की लिंक मिल जाएगी, और अगर डिस्क्रिप्शन में आपको वो वीडियोस की लिंक ना मिले तो आप प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करें और साथ ही साथ आप लोग मेरे साथ टेलीग्राम ग्रुप पर भी जुड़ सकते हैं, जिसमें हम लोग पर्सनली एक दूसरे से इंटरेक्ट कर सकते हैं। देखिए, अगर हम देखें कि समाजीकरण यानी कि socialisation क्या है, तो देखिए यहाँ पे दो शब्द यहाँ पे छुपे हुए हैं, एक छुपा हुआ समाज और एक करण, यानी कि समाज के साथ जब हमारा इकट्ठा होने की प्रक्रिया को, यानी कि समाज के साथ तालमेल बिठाने की प्रक्रिया को ही हम समाजीकरण कहते हैं। अगर कोई व्यक्ति जब पैदा होता है, कोई बच्चा जब पैदा होता है तो सीधा समाज के संपर्क में नहीं आता, वो अपने घर वालों के संपर्क में आता है और धीरे-धीरे जैसे बच्चा बड़ा होता है वो अपने आस-पड़ोस के लोगों के साथ संपर्क में आता है और धीरे-धीरे समाज के जो मापदंड बने हुए हैं, जो यहाँ पे नॉर्म्स बने हुए हैं, उनको वो समझता है और उनको धीरे-धीरे अपने व्यवहार में लाता है। तो इस तरीके से बच्चे का क्या होता है, यहाँ पे समाजीकरण होता है। यानी कि अगर हम किसी भी संस्कृति यानी कि किसी भी कल्चर या फिर समाज यानी कि जो सोसाइटी होती है उसके जो नॉर्म्स बने होते हैं, उसके जो मापदंड बने होते हैं, उनको अपने व्यवहार में अगर लाएं, अपने बिहेवियर में लाएं कि हाँ भाई हमारे समाज में अगर हम ये प्रतिक्रिया करते हैं तो ये चीज़ सही मानी जाएगी और अगर हम ये कार्य करते हैं तो हमें ये सामाजिक प्राणी नहीं माना जाएगा। तो इस तरीके से अगर हम अपने व्यवहार में परिवर्तन लेके आएँ तो हमारा यहाँ पे क्या हो जाता है, हमारा यहाँ पे समाजीकरण हो जाता है। The act of adapting, यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम अपना रहे हैं किसको, व्यवहार को, बिहेवियर को अपना रहे हैं जो कि नॉर्म्स बने हुए हैं हमारे कल्चर या फिर आप कह लीजिए सोसाइटी में।
अब देखिए, जैसे कि मैंने कहा, समाजीकरण जो शब्द है ये दो शब्दों से बना हुआ है, एक समाज और एक करण। करण जो होता है यहाँ पे ये एक तरीके से प्रक्रिया मानी जाती है, ये एक तरीके से प्रोसेस होता है किसी भी चीज़ का। अब देखिए, अगर हम देखें ये जो समाज शब्द है ये उत्पत्ति कहाँ से हुआ है, इसकी उत्पत्ति जो है ये एक संस्कृत शब्द से हुई है, जो दो अलग-अलग संस्कृत शब्द हैं। पहला है यहाँ पे सम और दूसरा है अज। अब देखिए, सम और अज का क्या अर्थ है जरा ये देख लेते हैं। सम का अर्थ होता है इकट्ठा होना, यानी कि अगर कई सारे व्यक्ति एक साथ इकट्ठा हो जाएं और साथ में रहने लगे, यानी कि अज का मतलब है जो साथ रहते हैं। कई सारे व्यक्ति जब इकट्ठा साथ में रहते हैं और एक ही तरीके के कार्य करते हैं, एक ही तरीके की जो भाषा है वो बोलते हैं, एक ही तरीके के व्यवहार को अपनाते हैं, तो वो एक तरीके से समाज यहाँ पे बन जाता है। और बच्चा जब इन समाज के जो मापदंड बने हुए हैं उनको अपना लेता है तो बच्चे का यहाँ पे हो जाता है समाजीकरण। अब देखिए, अगर किसी भी बच्चे का समाजीकरण करना है तो यहाँ पे कौन-कौन इसके लिए यहाँ पे उत्तरदायी होते हैं, कौन-कौन रिस्पॉन्सिबल होते हैं, हम किस तरीके से समाजीकरण कर सकते हैं, समाजीकरण कितने तरीके से हो सकता है, इनको ज़रा आगे डिस्कस करते हैं। कुछ और इम्पॉर्टेंट पॉइंट को ज़रा डिस्कस कर लेते हैं जो कि समाजीकरण से संबंधित है। अगर हम देखें कि बच्चे का समाजीकरण किस तरीके से होता है, तो बच्चे का समाजीकरण यहाँ पे औपचारिक तौर से, यानी कि जैसे बच्चा अगर स्कूल जाएगा और वहाँ पे फॉर्मली अगर किसी चीज़ को सीखेगा, या फिर अनौपचारिक तौर से, यानी कि अपने आसपास के लोगों से, अपने घर परिवार से, दोनों रूप से बच्चे का समाजीकरण हो सकता है। यानी कि बच्चा जो समाज के मापदंड हैं उनको यहाँ पे औपचारिक और अनौपचारिक दोनों तौर से यहाँ पे सीख रहा होता है। और साथ ही साथ अगर हम देखें तो अगर एक बच्चा सामाजिक प्राणी बन जाए, यानी कि समाज में होने वाले कार्यों को समझे और साथ ही साथ इस चीज़ को देखे कि क्या चीज़ उसके लिए सही है और क्या चीज़ उसके लिए गलत, तो कहीं ना कहीं यहाँ पे जो ह्यूमन बिहेवियर होता है, यानी कि जो किसी व्यक्ति का जो हमारा एक तरीके से हम कह सकते हैं व्यवहार होता है, उसको यहाँ पे कंट्रोल भी किया जा सकता है। यानी कि उस बच्चे के मन में पहले ही आ जाएगा कि अगर मैं ये कार्य करूँगा तो ये कार्य समाज के हिसाब से सही होगा या गलत होगा। तो देखिए, यहाँ पर अगर एक बच्चा किसी समाज को अच्छे तरीके से फॉलो कर रहा है, किसी समाज की बात को मान रहा है, तो कहीं ना कहीं बच्चे व्यवहार होगा, यानी कि बच्चे का जो बिहेवियर होगा, इस चीज़ को भी कंट्रोल किया जा सकता है। ये कंट्रोल हम अच्छे तरीके से में बोल रहे हैं, पॉजिटिव सेंस में बोल रहे हैं। अब देखिए, इसके अलावा अगर हम देखें तो ये जो समाजीकरण है, ये जो हमारा socialisation Process है, ये कब से कब तक होता है? देखिए, जब बच्चा पैदा होता है, जैसे कि मैंने अभी बोला, वो सबसे पहले अपने माता-पिता, अपने घर वालों के संपर्क में आता है। वहाँ पर भी कहीं ना कहीं बच्चे का समाजीकरण हो रहा होता है। फिर बच्चा थोड़ा बड़ा होता है, जब बच्चा घर के बाहर निकलता है, बच्चा अपने दोस्तों के साथ खेलता है, अपने आसपास के लोगों के साथ मिलता है, तो वहाँ पर भी समाजीकरण हो रहा होता है। और साथ ही साथ जब बच्चा स्कूल जाता है पहली बार और स्कूल में अलग-अलग जगह से आए हुए बच्चों के साथ वो बैठते हैं, टीचर से मिलते हैं, वहाँ पर भी उनका समाजीकरण हो रहा होता है। और इसके अलावा भी हमारी लाइफ में हम कहीं पर भी जाएं, हम नए-नए लोगों से जब मिलते हैं तो हम कुछ ना कुछ नई चीज़ें सीखते हैं, चाहे वो अच्छी चीज़ हो चाहे वो बुरी चीज़ हो। तो हम ये कह सकते हैं कि जो समाजीकरण है वो कैसी प्रक्रिया है, वो एक कॉन्टिन्यूस प्रोसेस है, यानी कि ये निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है जो हमेशा चलते रहती है। जैसे जैसे हम लोग बाहर के लोगों के साथ संपर्क में आएंगे, हम हमेशा कुछ ना कुछ नई नई चीज़ें सीखते रहेंगे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। चलिए हम जरा ये समझते हैं कि समाजीकरण के कितने प्रकार होते हैं, कितने टाइप होते हैं। सबसे पहले अगर हम देखें तो सबसे बेसिक जो टाइप हमारे सामने बनते हैं वो ये दो हैं, यानी कि जो हमारा प्राथमिक समाजीकरण होता है जिसे हम प्राइमरी socialisation के नाम से जानते हैं, और बच्चे का प्राथमिक अब चलिए जरा हम समाजीकरण के प्रकारों को समझते हैं, यानी कि socialisation कितने तरीके से बच्चे का किया जाता है। और अगर हम सबसे जो बेसिक टाइप है उनको डिस्कस करें तो उसमें ये पहले के दो आ जाते हैं, जो कि है हमारा प्राथमिक समाजीकरण जिसे हम प्राइमरी socialisation के नाम से जानते हैं, और दूसरा है हमारा द्वितीय समाजीकरण जो कि सेकेंडरी socialisation कहलाता है। अब देखिए, इन दोनों को पहले हमें डिटेल में समझना ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम प्राइमरी socialisation यानी कि प्राथमिक समाजीकरण की बात करें तो बच्चा जब पैदा होता है तो सीधा वो समाज के संपर्क में नहीं आता। सबसे पहले वो अपने माता-पिता, अपने दोस्तों के संपर्क में आता है। जब वो दो से तीन साल का, तीन से चार साल का होता है तो शुरुआती दौर में जो बच्चे का समाजीकरण होता है, यानी कि जो भी बच्चा चीज़ें सीख रहा है, अच्छी चीज़ बुरी चीज़, वो सारी चीज़ यहाँ पे प्राथमिक समाजीकरण के साथ जुड़ी होती है। जो बच्चे का अर्ली स्टेज में एक तरीके से socialisation होता है, ये हमारा प्राथमिक समाजीकरण कहलाता है। और ये हमसे सवाल पूछा जाता है कि जो प्राइमरी socialisation है, जो प्राथमिक समाजीकरण है, उस पे किसका सबसे ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। जब बच्चे का प्राथमिक समाजीकरण होता है तो उसका परिवार जो होता है और साथ ही साथ जो उसके दोस्त होते हैं, ये दो ऐसे कारक माने जाते हैं जो सबसे ज़्यादा उत्तरदायी होते हैं कि बच्चे के जो प्राथमिक समाजीकरण में किस तरीके का प्रभाव आएगा, बच्चा किस तरीके की चीज़ें सीखेगा, वो उनके परिवार और उनके दोस्तों पर निर्भर करता है।
इसके अलावा अगर हम देखें ये जो द्वितीय समाजीकरण है यानी कि सेकेंडरी socialisation है, ये होता कहाँ है? सबसे पहले तो हमें ये पता होना चाहिए कि ये घर के बाहर होता है, यानी कि ऐसा जो भी चीज़ें जो बच्चा घर के अंदर सीख रहा है वो यहाँ पे हमारा प्राथमिक समाजीकरण के अंदर आ जाता है, जो कि बच्चे की शुरुआत कब से होता है, जब बच्चा पैदा हो जाता है। और सेकेंडरी socialisation बच्चे के अंदर तब देखा जाता है जब बच्चा घर के बाहर जाता है, जैसे कि यहाँ पे स्कूल मान लीजिए, स्कूल में होता है बच्चे का। इसके अलावा बच्चे का जो आप कह लीजिए नेबर होते हैं, जो आस पड़ोस के लोग। इसके अलावा अगर हम देखें यहाँ पे हम सोसाइटी की बात करें, सोसाइटी में भी यहाँ पे बच्चा जो चीज़ें सीख रहा है अपने आसपास के लोगों के साथ, वो सेकेंडरी socialisation में आ जाता है। अब देखिए प्राथमिक समाजीकरण और द्वितीय समाजीकरण को तो आपको अच्छे तरीके से तैयार करना है कि इनमें कौन ज़्यादा महत्वपूर्ण होते हैं, ये कहाँ पर होता है। प्राथमिक समाजीकरण जो है ये घर से शुरू होता है, जो सेकेंडरी socialisation है ये घर के बाहर होता है। इसके अलावा दो और तरीके की socialisation होते हैं, समाजीकरण होते हैं। एक को बोलते हैं एंटिसिपेटरी socialisation, यानी कि ये प्रत्यक्षात्मक समाजीकरण है। ये होता क्या है, ये देखिए, एक बच्चा जो है घर में देखेगा कि उसके घर वाले जो हैं औरतों के साथ किस तरीके से बिहेवियर कर रही है। मैं एक उदाहरण ले रही हूँ। अगर वो अपने पापा को देखता है, अपने फादर को देखता है, वो देखते हैं कि उसके पापा जो हैं उसकी मम्मी के साथ बहुत अच्छा बिहेवियर रखते हैं, अपनी डॉटर के साथ, बेटियों के साथ बहुत अच्छा बिहेवियर कर रखते हैं। तो बच्चा क्या करेगा, बच्चा जब फ्यूचर में जब उसकी शादी होगी तब वो भी बच्चा क्या करेगा, अपनी जो वाइफ होगी, अपनी पत्नी होगी, उसके साथ वो अच्छा बिहेव करेगा। यानी कि जो चीज़ बच्चा देखेगा उसी तरीके का सोशल रिलेशन बच्चा बनाएगा अपने आसपास के लोगों के साथ। तो बच्चा वही चीज़ प्रैक्टिस करता है जो चीज़ उसे दिखाई जाती है। ये हमारा एंटिसिपेटरी socialisation के अंदर आता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो यहाँ पे अगला टाइप है रीसोशलाइजेशन, यानी कि जो हमारा वैश्वीकरण होता है। अब देखिए इसमें होता क्या है कि अगर हम पुराने किसी बिहेवियर को, यानी कि जो समाज से हमने कोई चीज़ सीखी है, पुराने किसी बिहेवियर को अगर हम रिजेक्ट कर दें और किसी नए समाज में जाके वहाँ के जो सामाजिक नॉर्म्स बने हुए हैं, यानी कि जो एक तरीके से अवधारणाएं बनी हुई हैं, उन चीज़ों को हम अपनाएं, तो यहाँ पर इसे रीसोशलाइजेशन कहा जाता है। अब देखिए हम लोगों का जो बिहेवियर है ये चेंज होने वाला ही बिहेवियर है। ह्यूमन बिहेवियर कैसा होता है, ये जो ह्यूमन बिहेवियर होता है ये हमेशा एक तरीके से डायनामिक माना जाता है।
यानी कि ये परिवर्तनशील होता है। हम नए नए लोगों के साथ संपर्क में आके हमारे व्यवहार में परिवर्तन देखा जाता है, तो हम पुरानी चीज़ों को छोड़ के नई चीज़ों को अपनाते हैं। तो यहाँ पर हमारा क्या हो रहा होता है, यहाँ पे हमारा रीसोशलाइजेशन हो रहा होता है। तो देखिए यहाँ पर हम लोगों ने चार अलग-अलग टाइप को देखा। अब देखते हैं कि अगर हमें समाजीकरण बच्चे का करना है तो इनके लिए कौन-कौन से एजेंट होते हैं। अब जरा हम समझते हैं कि समाजीकरण के एजेंट कौन होते हैं। तो देखिए यहाँ पर हम लोगों को ये पता होना चाहिए कि एजेंट वो होते हैं जिनके द्वारा समाजीकरण बच्चे का हो रहा होता है। तो सबसे पहले अगर हम एजेंट की बात करें तो यहाँ पे आ जाता है बच्चे का परिवार, यानी कि बच्चे की फैमिली। जैसा कि हमने कहा कि बच्चे का जो प्राथमिक समाजीकरण है वो कहाँ से शुरू होगा, बच्चे के परिवार से शुरू होगा। तो परिवार से वो बहुत सारी चीज़ें सीखता है, जैसे कि नई भाषा सीखता है, किस तरीके का व्यवहार करना है, किस तरीके की प्रतिक्रिया देनी है। तो ये सारी चीज़ें शुरुआती दौर पे वो किससे सीख रहा है, अपने परिवार से सीख रहा है। इसके बाद आ जाते हैं इनके पीयर्स। पीयर्स में इनके दोस्त वगैरह आ जाते हैं, मतलब इनके फ्रेंड्स जो होते हैं वो आ जाते हैं। अब देखिए दोस्तों से यानी कि किस तरीके की आगे एक्टिविटी चल रही है, क्या गेम चल रहे हैं, आसपास के लोगों के साथ किस तरीके से बिहेव करना है, किस तरीके से ग्रुप बना के रहना है, ग्रुप एक्टिविटी जो करनी है, ये सारी चीज़ें बच्चा किससे सीख रहा होता है, ये सारी चीज़ें अपनी दोस्तों से सीख रहा होता है। इसके अलावा अगर हम स्कूल की बात करें तो द्वितीय समाजीकरण यानी कि घर के बाहर जो समाजीकरण होता है वो बच्चे का, वो हमारा सेकेंडरी socialisation कहलाता है, जिसका एक एजेंट क्या है यहाँ पे हमारे स्कूल। देखिए स्कूल से बच्चा बहुत सारी चीज़ें सीखता है। सबसे पहले अगर हम बात करें तो अनुशासन यानी कि डिसिप्लिन बच्चा वहाँ पे सीख रहा होता है कि कहीं पर हमें किस तरीके से बिहेव करना है। इसके अलावा औपचारिक तौर से हम लोगों को किस तरीके से किसी भी कार्य को करना है यानी कि फॉर्मल तरीके से, वो भी बच्चा यहाँ पे स्कूल में सीख रहा होता है। नई नई भाषा सीख रहा होता है, ग्रुप में किस तरीके से काम करना है ये चीज़ सीख रहा होता है, हमें दूसरों के साथ किस तरीके का व्यवहार करना है, किस तरीके की प्रतिक्रिया देनी है, ये सभी चीज़ें बच्चा यहाँ पे स्कूल से सीखता है। इसके अलावा अगर हम देखें तो मीडिया जो है एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है हमारे समाजीकरण में, बच्चे के समाजीकरण में। ये हमारा सेकेंडरी socialisation एजेंट माना जाता है। हमारे आसपास सोसाइटी में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है, क्या नया ट्रेंड है, क्या चीज़ें हैं, वो सारी चीज़ें बच्चे को मीडिया से पता चलती है। इसके अलावा हमारा क्या रिलीजन है, हम किस धर्म को मानते हैं, इसके हिसाब से भी बच्चे का समाजीकरण होता है। बच्चा जिस धर्म का अनुशासन करता है, जिस धर्म का पालन करता है, उस धर्म की चीज़ों को अपनाता है और साथ ही साथ उसी तरीके से व्यवहार और उसी तरीके से प्रतिक्रिया दिखा रहा होता है। अगर हम यहाँ पे फैमिली और पीयर्स की बात करें तो ये किस में आ जाते हैं, ये हमारे प्राइमरी सोशलाइजिंग एजेंट होते हैं, यानी कि प्राथमिक समाजीकरण इनके द्वारा होता है। इसके अलावा जो स्कूल हैं, इसके अलावा मीडिया और जो रिलीजन, जिस समाज से, जिस हम रिलीजन से फॉलो करते हैं, वो चीज़ हमारी सेकेंडरी सोशलाइजिंग एजेंट होती है। इसके अलावा अगर हम देखें कि किसी भी बच्चे का समाजीकरण जब होता है तो उसमें कौन से ऐसे कारक होते हैं, कौन से ऐसे फैक्टर होते हैं जो कि उन्हें प्रभावित करते हैं। तो देखिए इनमें भी आपका सबसे पहले क्या आ जाएगा, परिवार। बच्चा परिवार में होने वाली प्रतिक्रियाओं को देखेगा, उन क्रियाओं को देखेगा, एक्टिविटीज़ को देखेगा, उसके घर वाले आसपास में एक दूसरे के साथ किस तरीके से बिहेवियर रखते हैं, एक दूसरे को कितने आदर सम्मान से देखते हैं, इस तरीके से बच्चे का समाजीकरण सबसे पहले प्रभावित होता है। तो सबसे पहला जो कारक होता है, सबसे पहला जो फैक्टर होता है, वो यहाँ पे फैमिली ही होती है, क्योंकि बच्चा सबसे पहले यहाँ पे परिवार के संपर्क में आया होता है। इसके अलावा अगला हम देखें तो एनवायरनमेंट यानी कि वातावरण। बच्चा जिस वातावरण में, जिस एनवायरनमेंट में बड़ा होता है, बच्चा उन्हीं चीज़ों को सीखता है, उन्हीं चीज़ों को यहाँ पे एक तरीके से प्रैक्टिस करता है, उन्हीं चीज़ों के अनुसार बच्चा यहाँ पे प्रतिक्रिया दे रहा होता है। तो बच्चे का वातावरण किस तरीके से है वो बच्चे के समाजीकरण को प्रभावित करता है। इसके अलावा अगला अगर हम देखें तो हमारी संस्कृति यानी कि हमारा कल्चर क्या है। हमारा जिस तरीके से कल्चर होगा हम उसी तरीके से दूसरों के साथ व्यवहार करेंगे। तो कहीं ना कहीं बोला जाता है कि अगर हम लोग अच्छा बिहेव ना करें तो इस तरीके से बोला जाता है कि इसके परिवार वाले शायद यही चीज़ सिखाते होंगे, या फिर हम इस तरीके से नेगेटिव चीज़ें बोलते हैं। तो यहाँ पर इसलिए बोला जाता है कि बच्चा जिस तरीके से बिहेवियर करता है, बच्चा क्या है, शुरुआत में बच्चे को कुछ नहीं पता है कि क्या चीज़ करनी है क्या चीज़ नहीं करनी। बच्चा देख रहा है, सुन रहा है, समझ रहा है और उसी तरीके की चीज़ों को रिस्पॉन्स कर रहा है। तो कहीं ना कहीं हमारा जो कल्चर है वो हमें ये बताता है कि हम किस तरीके से बिहेव करें, हमारे कल्चर के अनुसार ही हम किसी के सामने बिहेवियर शो करते हैं। इसी के अलावा एक और कारक है जो कि है अनुवांशिकता, जिसे हम हेरिडिटरी के नाम से जानते हैं, जो कि हमें कुछ ऐसे कारक जो होते हैं, कुछ ऐसे फीचर जो होते हैं जो हमें विरासत में मिलते हैं। तो देखिए हमारे परिवार से मिलने वाले जो कारक हैं ये थोड़ा कम यहाँ पे एक तरीके से उत्तरदायी होता है, क्योंकि ये हमारे जीन से संबंधित होता है, जो हमारे अनुवांशिक कारक होते हैं उनसे ही संबंधित होता है। बाकी ये जो फैक्टर मैंने लिखे हैं, ये जो कारक मैंने लिखे हैं, ये बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं हमारे समाजीकरण को। I hope आप लोगों को ये समाजीकरण यानी कि socialisation क्या है, इसके प्रकार क्या होते हैं, इसको प्रभावित कैसे किया जाता है, इसके एजेंट क्या हैं, आप लोगों को ये चीज़ क्लियर हुई होगी। अब देखिए मैं इन वीडियोस में आप लोगों के लिए क्वेश्चंस इसलिए नहीं लेके आ रही क्योंकि नए पैटर्न के अनुसार, जैसे कि हम लोगों ने कल देखा था कि एक एग्जाम्पलर क्वेश्चन पेपर यहाँ पे रिलीज़ किया गया था, जिसमें हमें बताया गया था कि जो थ्योरी वाले टॉपिक हैं उससे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, या फिर जैसे समाजीकरण बच्चे का हो रहा है तो इनसे कैसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इससे जो नए पैटर्न से जो क्वेश्चन बनते हैं वो मैं आप लोगों के लिए अलग से प्रैक्टिस सीरीज़ लेके आऊँगी, जिसमें हम लोग प्रैक्टिस करेंगे। अभी आप चाहें तो इनके अभी प्रॉपर नोट्स बनाएं और प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को अभी आप प्रैक्टिस करें। आज के इस वीडियो में इतना ही। अब मैं आपसे मिलूंगी अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Bye bye, take care.